Hello friends, welcome to our YouTube channel SBM Education which is based on study material. आज का हमारा topic है Mother's Day. तो सबसे पहले आप सभी को Mother's Day की बहुत बहुत शुभकामनाएं। कहते हैं जिसको नहीं देखा हमने कभी कभी उसकी ज़रूरत क्या होगी, ऐ माँ तेरी सूरत से हंसी भगवान की सूरत क्या होगी। तो आइए जानते हैं Mother's Day से जुड़ी सभी जानकारियाँ कि कब, क्यों और किस प्रकार मनाया जाता है Mother's Day.
माँ दुनिया के हर बच्चे के लिए सबसे खास, सबसे प्यारा रिश्ता है। उस माँ को सम्मानित करने के लिए मई माह के दूसरे रविवार को विशेष दिवस मनाया जाता है। लेकिन अलग-अलग देशों में इस दिन को मनाने की अलग-अलग कहानी है। आइए जानते हैं Mother's Day पर संजोई गई ये स्पेशल जानकारियाँ। Mother's Day Grafton West Virginia में एना जार्विस द्वारा समस्त माताओं और उनके गौरवमयी मातृत्व के लिए तथा विशेष रूप से पारिवारिक और उनके परस्पर संबंधों को सम्मान देने के लिए आरंभ किया गया था। ये दिवस अब दुनिया के हर कोने में अलग-अलग दिनों में मनाया जाता है। कुछ विद्वानों का दावा है कि माँ के प्रति सम्मान यानी माँ की पूजा का रिवाज पुराने ग्रीस से आरंभ हुआ। यह दिन त्यौहार की तरह मनाने की प्रथा थी। एशिया माइनर के आसपास और साथ ही साथ रोम में भी वसंत के आसपास इदेस ऑफ मार्च 15 मार्च से 18 मार्च तक मनाया जाता था। यूरोप और ब्रिटेन में माँ के प्रति सम्मान दर्शाने की कई परंपराएं प्रचलित हैं। उसी के अंतर्गत एक खास रविवार को मातृत्व और माताओं को सम्मानित किया जाता था, जिसे मदरिंग संडे कहा जाता था। मदरिंग संडे फेस्टिवल लिटर्जिकल कैलेंडर का हिस्सा है। यह कैथोलिक कैलेंडर में लतारे संडे लेंथ में चौथे रविवार को वर्जिन मैरी और मदर चर्च को सम्मानित करने के लिए मनाया जाता है। अमेरिका में सर्वप्रथम mother day proclamation Julia Ward Howe द्वारा मनाया गया था। हॉवे द्वारा 1870 में रचित मदर डे प्रोक्लेमेशन में अमेरिकन सिविल वॉर में हुई मारकाट संबंधी शांतिवादी प्रतिक्रिया लिखी गई थी। ये प्रोक्लेमेशन होवे का नारीवाद विश्वास था, जिसके अनुसार महिलाओं या माताओं को राजनीतिक स्तर पर अपने समाज को आकार देने का संपूर्ण दायित्व मिला था। 1912 में एना जार्विस ने second Sunday in May for Mother's Day को ट्रेडमार्क बनाया और Mother's Day इंटरनेशनल एसोसिएशन का गठन किया। गूगल से जानकारी ढूंढने जाएं तो Mother's Day के दो प्राथमिक परिणाम सामने आते हैं। वो है लेंट में मदरिंग संडे और ब्रिटिश कैलेंडर के चौथे संडे के रूप में और मई के दूसरे संडे के रूप में।
बाद में ये तारीखें कुछ इस तरह बदली कि विभिन्न देशों में प्रचलित धर्मों की देवी के जन्मदिन या पुण्य दिवस को इस रूप में मनाया जाने लगा। जैसे कैथोलिक देशों में वर्जिन मैरी डे और इस्लामिक देशों में पैगंबर मोहम्मद की बेटी फातिमा के जन्मदिन की तारीखों को इस दिन से बदल लिया गया। वैसे कुछ देशों में 8 मार्च वुमेंस डे को ही Mother's Day की तरह मनाया, मनाते हैं। चीन में मातृ दिवस बेहद लोकप्रिय है और इस दिन उपहार के रूप में गुलनार के फूल सबसे अधिक बिकते हैं। 1997 में चीन में ये दिन गरीब माताओं की मदद के लिए निश्चित किया गया था। जापान में मातृ दिवस शोवा अवधि के दौरान महारानी कोजून, जो कि सम्राट अकिहितो की माँ, के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। आजकल इसे अपनी माँ के लिए ही लोग मनाते हैं। बच्चे गुलनार और गुलाब के फूल उपहार के रूप में माँ को अवश्य देते हैं। थाईलैंड में मातृत्व दिवस थाईलैंड की रानी के जन्मदिन पर मनाया जाता है। भारत में इसे कस्तूरबा गांधी के सम्मान में मनाए जाने की परंपरा है। धन्यवाद।